हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका स्पेशल kitchen नाइन में। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको कुरकुरी क्रिस्पी ब्रेड चॉप और आलू चॉप की रेसिपी बहुत ही कम समय में बिल्कुल बाज़ार जैसी आप घर में बनाएँगे, वो भी एक मिक्सचर स्टफिंग से और स्वाद दोनों का बहुत ही बेहतरीन आएगा और आप आसानी से इत, इतने कम समय में ये टेस्टी नाश्ता तैयार कर सकेंगे और आप मेहमानों को या शाम को या आप सुबह में या किसी बर्थडे पार्टी में आप आसानी से ये तैयार कर सकेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए मैंने तीन से चार ये ब्रेड के टुकड़े ले लिए हैं और इसे मैंने बीच से कट्स कर दिए हैं। और ये है आलू। ये आलू मेरे लगभग 300 ग्राम है और हल्के से मैंने तेल लिए हैं, दो चम्मच इसे स्टफिंग तैयार करने के लिए। तेल को अच्छी तरह से आपको गर्म करने हैं। उसके बाद आपको डालने हैं एक चम्मच, ये देखिए काले वाले राई। इसे अच्छी तरह से आपको गर्म करना है। तब तक चलिए ये देखिए, ये है मेरे दो चम्मच ये घिसे वाले अदरक और पाँच से छः हरी मिर्च। हरी मिर्च को आपको ज़्यादा ऐड करना है ताकि ये जो मिक्सचर है वो काफ़ी टेस्टी बने। ये चार ब्रेड चॉप और चार आलू चॉप की क्वांटिटी में मैं बता रही हूँ। दो चम्मच अदरक और पाँच से छः हरी मिर्च। आप ये मेज़रमेंट को याद रखें और इसे अच्छी तरह से मिक्स करें। मिक्स करने के बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक। ये मिक्सचर में जो मेरे नमक जाएँगे बस उतना ही लेना है आपको। ऊपर की कोटिंग का नमक अलग से लगेगा, तो आलू के अनुसार आप नमक लें। आलू मैंने 300 ग्राम लिए हैं, आप ये भी नोट कर सकते हैं। और इसे अच्छी तरह से फ्राई करें। ये देखिए जैसे मैं कर रही हूँ। फिर आप ऐड करें एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला भूनने के बाद फिर से आप ऐड करना है आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डाल के फिर से अच्छे से फ्राई करें। गैस की फ्लेम आपको बिल्कुल ही लो रखनी है दोस्तों। और फिर ये है देखिए मेरे 300 ग्राम आलू, इसे मैंने उबाल के अच्छी तरह से इसके छिलके निकाल लिए थे और आप आपको उसे अच्छी तरह से मिक्स करने हैं। इसे दो से तीन मिनट आपको अच्छी तरह से भूनना है। आलू में एक बहुत ही अच्छी महक आने लगेगी, तब समझिए हमारे आलू अच्छी तरह से भून चुके हैं। फिर आपको अच्छी तरह से इसे मसल लेने हैं। ये देखिए मैं ग्लास के नीचे वाले सेंटर से इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ ताकि ये ब्रेड की जो स्टफिंग मैं करूँगी तो अच्छे से मिक्स हो। ये स्टफिंग हमारी तैयार हो चुकी है। स्टफिंग ठंडे होने के बाद आपको धनिया पत्ती को ऐड करना है उसमें। और चलिए अब मैं बेसन की तैयार कर लेती हूँ। बेसन हमारे 200 ग्राम है। ये देखिए लगभग डेढ़ से 200 ग्राम बेसन मैंने लिए हैं। इसमें आपको थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट तैयार करना है। डायरेक्ट आप एक बार में इसे पानी ज़्यादा नहीं डाल सकते हैं, इसीलिए पानी को बहुत ही हिसाब से डालना है ताकि ये जो मैं आलू के जो ऊपर के लेयर बनाऊँ वो अच्छे से चिपक जाए ब्रेड में और आलू चॉप में, इसीलिए।
इसे ऊपर से क्रिस्पी बनाने के लिए मैंने दो से तीन पिंच लिए हैं। ये देखिए खाने वाला सोडा, ये मीठा सोडा है दोस्तों, इसे आप ज़रूर डालें ताकि ये क्रिस्पी बने। और हल्का सा क्रश करके अजवाइन डालें, लगभग मैंने आधा चम्मच अजवाइन डाले हैं। और ये ऊपर की कोटिंग के लिए मैंने स्वाद अनुसार नमक लिए हैं और इसे आपको अच्छी तरह से मिक्स करने हैं। ये देखिए ये पेस्ट हमारे गाढ़े हैं और हल्का सा आपको आधा चम्मच हल्दी पाउडर लेना है। और ये है मेन, ये देखिए इससे भी बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। ये मैं हमेशा यूज करती हूँ गेहूँ के आटे का। आपको भी गेहूँ के आटे का यूज करना है, चावल के आटे को बिल्कुल भी नहीं लेना है, आपको गेहूँ के ही आटे लेने हैं। इससे भी काफ़ी अच्छा स्वाद आता है। ये हलवाई और बाज़ार वाले अक्सर ये गेहूँ का आटा ही मिक्स करते हैं। और इसे अच्छी तरह से ये देखिए घोल आप तैयार कर लें इसकी। ये देखिए हल्के से मैं आटा और ऐड कर रही हूँ, लगभग एक चम्मच के करीब, क्योंकि घोल मेरे थोड़े पतले लग रहे थे इसीलिए। आपको अच्छी तरह से मिक्स करने हैं ताकि ये पूरी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। और चलिए अब मैं स्टफिंग कर लेती हूँ। ब्रेड को मैंने ट्रायंगुलर आकार में काट लिया है और इसमें मैं अच्छे से आलू को भर रही हूँ। ये देखिए ये चारों मैंने तैयार कर ली हैं भर के, और ये चारों आलू चॉप के लिए भी मैंने तैयार कर लिए हैं। और तेल हो रहे हैं हमारे गर्म। अब चलिए मैं इसमें स्टफिंग डुबा के मैं दिखा रही हूँ आपको कैसे बनेंगे। ये देखिए आपको इसी तरह कोट करने हैं अच्छी तरह से चारों तरफ से। ये देखिए पूरे लगा के आपको तेल में डायरेक्ट डाल देने हैं। एक एक करके सभी को आप इसी तरह डालें। ये देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ। अच्छी तरह से ये आलू के ऊपर चिपकने चाहिए, तभी ये हमारे आलू चॉप बहुत ही क्रिस्पी और अच्छे लगेंगे खाने में। नहीं तो पूरा आलू ही मुंह में आएगा तो भी अच्छा नहीं लगता है। और हाँ दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर करें इसी तरह मज़ेदार वीडियो देखने के लिए। ये देखिए एक साइड हमारे पक चुके हैं, अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। सभी तरह आप इसी तरह निकाल लें आलू चॉप को। अब चलिए अब मैं ब्रेड चॉप को दिखाती हूँ करके एक। इसे भी अच्छी तरह से आपको डिप करना है और चारों तरफ इसके मिक्सचर लगाने हैं अच्छी तरह से। ये देखिए जैसे मैं लगा रही हूँ, और इसे भी आप तेल में डायरेक्ट डाल दें। गैस की फ्लेम आपको हाई रखनी है, तभी आपके ये कम तेल सोखेंगे, नहीं तो तेल आपके ज़्यादा जाएंगे ब्रेड चॉप में, इसीलिए ये बात का ज़रूर ध्यान रखें। एक साइड लाल होने के बाद आप इसे पलट दें और ये हमारी ब्रेड चॉप की रेसिपी तैयार है। ये देखिए कितने करारे और क्रिस्पी बने हैं, आप देख सकते हैं। ये देखिए अब मैं सभी को दिखाती हूँ। ये देखिए सारे मेरे वैरायटी बन चुके हैं। मैंने आपको मेज़रमेंट भी बता दिया है। आप इसे हरी चटनी के साथ खाइए, काफ़ी टेस्टी लगती है और आनंद उठाए। Thank you.